Hello friend, welcome back my channel. तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत खूबसूरत और कम टाइम में बनने वाली नेक, गले की नेक बनाना बता रही हूँ फ्रेंड। तो नेक की चौड़ाई मैंने यहाँ पे तीन इंच ली है। अब यहाँ पे नेक की लेंथ मैं यहाँ पे साढ़े बारह इंच ले रही हूँ गाइस, कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे बॉक्स बनाते हुए ना, ये ब्रॉड नेक है गाइस। अब यहाँ पे मैं मटके शेप में लाइन ड्रॉ कर दे रही हूँ। अब डबल फोल्ड यहाँ पे करते हुए दूसरी तरफ भी मैं उसी मार्क को जो है फ्रेंड अच्छे से मार्क कर ले रही हूँ गाइस, इस तरीके से देख सकते हो आप। अब यहाँ पे मैंने सेंटर से इस पल्ले को जो है फ्रेंड अलग अलग कर दी थी, तो मैंने यहाँ पे सिलाई लगा के ज्वाइन कर ली हुई है। और अब यहाँ पे ना मेन फैब्रिक ऊपर हमें लाइनिंग की फैब्रिक को अच्छी तरीके से सेट कर देना है। सेट करने के बाद जो है फ्रेंड कमर की पट्टी पे ना हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देनी है। और जिस तरीके से हमने गले पे मार्क की है फ्रेंड, उसी तरीके से हमें गले पे सिलाई भी लगा लेनी है, देख सकते हो आप। अब यहाँ पे बीच की एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। और कट करने के बाद गाइस गले पे हमें छोटे छोटे से कट लगा देने हैं, जिससे कि फिनिशिंग अच्छी आएगी। और अब यहाँ पे पिन को निकालते हुए इस तरीके से हमें पलट देना है, सीधा कर देना है, देख सकते हो आप। और इसके बाद जो है फ्रेंड गले पे मैं चारों तरफ ना सिलाई लगा के अच्छे से सेट कर लूँगी, प्रेस कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे कर ली हुई है गाइस। अब यहाँ पे ना लाइनिंग की फैब्रिक मैंने ले ली हुई है डबल फोल्ड करते हुए। और इस तरीके से जितनी भी आप नेक की लेंथ रखना चाहते हो फ्रेंड उस हिसाब से लेते हुए ना मार्क कर लें। और अब यहाँ पे इस तरीके से हमें ड्रॉ कर लेना है फ्रेंड, जिससे कि हम डिजाइन करेंगे। तो देख सकते हो गाइस इस तरीके से हमें मार्क कर लेना है। मार्क करने के बाद मैं उसी मार्क के ऊपर कट कर ली हूँ गाइस। और कट करने के बाद अब यहाँ पे ना मेन फैब्रिक के ऊपर हमें इसे अच्छे से पिन ऑफ करते हुए सेट कर देना है। और जिस तरीके से मैंने कटिंग करी हुई थी गाइस उसी तरीके से हमें यहाँ पे सिलाई भी लगा लेनी है गाइस। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो को लाइक नहीं करें गाइस तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपको इसी तरीके से मेरे चैनल पे नई नई डिजाइन, नई नई वीडियो मिलती रहती है, नई नई चीज़ें मैं आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ गाइस। तो उन सबको देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, तभी जाके आप मेरी हर एक वीडियो देख पाओगे फ्रेंड। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आप तक जाएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें, आप सब वीडियो लाइक नहीं करते हो गाइस। तो देख सकते हो मैंने यहाँ पे सिलाई लगाते हुए ना कॉर्नर पे कट लगाते हुए इसे पलट लिया है, देख सकते हो आप अच्छी तरीके से। यहाँ पे पलट के ना सारे कॉर्नर को निकाल दे अच्छे से। और इसके बाद जो है फ्रेंड अब यहाँ पे ना मैं लेस अटैच करूंगी, जिससे कि अच्छी लुक आ जाएगी इस पे और भी ज़्यादा। तो देख सकते हो गाइस यहाँ पे ना अब हमें क्या करना है, डेढ़ इंच चौड़ी मैंने फैब्रिक ली है और इसकी लंबाई काफ़ी ज़्यादा है। और कुछ इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए ना हमें यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। तो मैंने यहाँ पे सिलाई जो है फ्रेंड कंप्लीट कर ली हुई है। अब यहाँ पे सुई की हेल्प से ना हमें इसे पलट देना है, सीधा कर देना है गाइस। तो ये हमारी डोरी बन जाएगी। तो देख सकते हो आप इस तरीके से मैं इसे पलट ले रही हूँ, सीधा कर ले रही हूँ।
तो ये इजीली फ्रेंड पलट जाती है, देख सकते हो। यहाँ पे मैंने इसे पलट ली हुई है। पलटने के बाद जो है फ्रेंड अब हमें क्या करना है, मैंने एक पेज ले ली हुई है, आप पेपर भी ले सकते हो गाइस। अब यहाँ पे ना हमें इसके ऊपर इसे डिजाइन को रख देना है और डिजाइन को रखते हुए फ्रेंड हमें पेन से ना सीधे में मार्क कर लेना है।
लाइन को और इसकी जितनी भी लंबाई है गाइस इस तरीके से ना पेन लेते हुए हमें मार्क कर लेना है, देख सकते हो आप।
जितनी लेंथ, जितनी लंबाई है हमारी डिजाइन की उतनी ही हमें लंबाई में लेते हुए ना अब इस तरीके से हमें डोरी को ले लेना है गाइस। और जितना मैंने मार्क करी है ना, मार्क से हमें हाफ इंच अंदर के साइड में ना इस तरीके से राउंड राउंड सा बनाते हुए हमें सेंटर पे सिलाई लगा देनी है। बिल्कुल सीधे में हमें सिलाई लगानी है गाइस, देख सकते हो आप। इस तरीके से ना गोला गोला सा बनाते हुए राउंड में देते हुए हमें जो है फ्रेंड सिलाई लगाते हुए ना इसे सेट करते हुए जाना है। और उतना ही करना है गाइस जितना कि हमने मार्क करी थी ना, बस मार्क से आपको हाफ इंच अंदर के साइड में करना है। जब जब जो कि हम इस पे जब सिलाई लगाए गाइस तो हाफ इंच अंदर के साइड भी जाना चाहिए। तो देख सकते हो आप इस तरीके से मैंने दूसरी जो भी जो लाइन है फ्रेंड उस पर भी अटैच कर ले रही हूँ, बना ले रही हूँ इस डिजाइन को। तो यहाँ पे हमारी दोनों जो लेयर डिजाइन है फ्रेंड बन के कंप्लीट हो गई है, देख सकते हो आप। अब यहाँ पे एक्स्ट्रा जो डोरी है ना उसे कट करके हटा देंगे और इस तरीके से गाइस इस डिजाइन को ना इसके ऊपर हमें अच्छी तरीके से सेट करते हुए सिलाई लगा लेनी है। देख सकते हो आप अच्छी तरीके से इस पे हमें सिलाई लगा लेनी है और कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है फ्रेंड, ये आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं अच्छी तरीके से अब सिलाई लगा ले रही हूँ चारों तरफ कुछ इस तरीके से सेट करते हुए। और इसके बाद जो है फ्रेंड अब हमें क्या करना है, इस पे ना अब हमें इसके ऊपर जो है फ्रेंड लेस अटैच करनी है, जिससे कि हमारी सिलाई भी ढक जाए और इसकी जो लुक है फ्रेंड वो और भी अच्छी आ जाएगी। तो देख सकते हो गाइस जिस तरीके से हमारी जो डिजाइन है हमें अच्छे से उसी तरीके से कॉर्नर को फ्रेंड अच्छे से सेट करते हुए हमें लेस को जो है फ्रेंड अटैच कर देना है। और नीचे की लाइन में ना मैं एक इंच जो है फ्रेंड सिलाई गैप कर दूंगी, सिलाई नहीं लगाऊंगी फ्रेंड। क्यों नहीं लगाऊंगी सिलाई वो आपको आगे वीडियो में पता चल ही जाएगा। तो देख सकते हो यहाँ पे अच्छी तरीके से मैं सेट करते हुए लेस को अटैच कर दी हूँ। अब यहाँ पे तीन तीन इंच लंबाई और चौड़ाई में मैंने फैब्रिक ले ली है और यहाँ पे डोरी ले ली है फ्रेंड तीन इंच लंबी और कुछ इस तरीके से ना सिंपल वाली मैं लटकन बना ले रही हूँ गाइस। अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कोई सी भी लटकन जो है फ्रेंड बना सकते हो। तो देख सकते हो गाइस यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके से तीनों जो है डोरी लटकन को कंप्लीट कर ली हूँ। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके ना अब इसे पलट दे रही हूँ, देख सकते हो आप। तो इसे मैंने पलट दी हुई है और तीनों लटकन को ना हमें अच्छे तरीके से सेट करते हुए अब जो मैंने एक इंच का गैप छोड़ी हुई थी फैन यहाँ पे लेस पे, हमें उसी लेस के अंदर जो है फैन अच्छे से फिट करते हुए ना यहाँ पे सिलाई ऊपर से लगा लेने हैं। देख सकते हो आप यहाँ पे मैंने गैप छोड़ी हुई थी उसके अंदर हमें अच्छे से सेट करते हुए ना सिलाई लगा देनी है गाइस, जिससे कि फिनिशिंग भी हमारी अच्छी आएगी और डिजाइन तो मैं क्या ही बोलूँ, आप खुद ही देख सकते हो गाइस। तो अब इसे अच्छे से सेट करते हुए ना मैं दो से तीन बार सिलाई लगा लूँगी। और सिलाई लगाने के बाद जो है फ्रेंड अब हमें क्या करना है ना, हमें सबसे पहले कुछ इस तरीके से ना गले को डबल फोल्ड करते हुए रख देना है। और रखने के बाद जो है फ्रेंड हमें चौक से मार्क कर लेना है। ये और ये जो डिज़ाइन है गाइस, इस डिज़ाइन को भी हमें डबल फोल्ड करते हुए ना सेंटर पे मार्क कर देना है। तो देख सकते हो आप गले पे इस तरीके से चौक से मैं सेंटर पे मार्क कर दी हूँ और इस डिज़ाइन को भी डबल फोल्ड करते हुए सेंटर पे कट लगा दूंगी। और दोनों सेंटर को फ्रेंड सेंटर से मिलाते हुए ना हमें सिलाई लगा लेनी है ताकि ये फैब्रिक जो है ऊपर नीचे ना हो। देख सकते हो आप सेंटर को सेंटर से मिलाते हुए पहले हमें ना पिन अप कर लेनी है गाइस, कुछ इस तरीके से। इस तरीके से आप करोगे फ्रेंड तो आपकी जो पल्ला है ना वो ऊपर नीचे ऊंचा नीचे नहीं आएगी, टेढ़ा नहीं होगा फ्रेंड, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ना ये सेट हो जाएगा। तो देख सकते हो आप अच्छे से मैं पहले पिन ऑफ कर ले रही हूँ ताकि जब मैं सिलाई लगाऊँ ना तो खिसके ना थोड़ा सा भी फैब्रिक। तो इस तरीके से पिन ऑफ करते हुए गाइस अब यहाँ पे कॉर्नर पे ना मैं सिलाई लगा दे रही हूँ अच्छी तरीके से। देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से अच्छे से मैं सिलाई जो है फ्रेंड लगा ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने सिलाई को कंप्लीट कर ली हुई है गाइस। अब इस पर अच्छी फिनिशिंग लाने के लिए हमें क्या करना है गाइस, तो देख सकते हो आप इस पर अच्छी फिनिशिंग लाने के लिए मैं यहाँ पे जो लेस अटैच करी थी फ्रेंड वही लेस मैं पूरे राउंड शेप में देते हुए ना अटैच कर लूँगी। तो है ना फ्रेंड इस गले की डिजाइन को बनाना आसान तरीके से मैंने बताई है ना। होप गाइस कि आपको अच्छी लगी होगी, इजी और आसान लगा होगा तरीका मेरा आप सबको। तो प्लीज़ आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर किया करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप इसी तरीके से नई नई डिजाइन सीखना और देखना चाहते हो तो गाइस। अब यहाँ पे ना हमें क्या करना है, मैंने पूरे नेक पे जो है फ्रेंड लेस अटैच कर दी है। अब यहाँ पे ना इस पेपर को मैं निकाल दे रही हूँ गाइस, और अभी नहीं, अभी और भी देखिए आगे कि हमें क्या करना है। अब यहाँ पे एक्स्ट्रा जो डोरी धागा है ना उसे कट करके हटा देंगे ताकि फिनिशिंग हमारी बरकरार रहे, अच्छी रहे। अब यहाँ पे फ्रेंड इस तरीके से अच्छे से सेट करते हुए धागा को कट कर देंगे। हमें धागा को अच्छे तरीके से कट कर देना है और कुछ इस तरीके से। अब ये जो मैंने डिजाइन बनाई थी गाइस डोरी पे, डोरी वाली, हमें उसके सेंटर में ना मोती जो है फ्रेंड अटैच कर देनी है।